नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने पसंदीदा YouTube channel journalism Sikhe पर स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आपका साथी Andaram Bishnoi. दोस्तों, आप वीडियोस के ऊपर ढेर सारे कमेंट्स करते रहते हो, तो आज उन्हीं कुछ चुनिंदा कमेंट्स को आज इस वीडियो में मैं आपके सामने लेकर आया हूं। और इस वीडियो के माध्यम से आपने जो सवाल पूछे हैं कमेंट्स में, उन्हीं का जवाब देने वाला हूं। तो आपने भी अगर मेरे किसी वीडियो पर कमेंट्स किया है तो हो सकता है कि आपका भी कमेंट्स आज इस वीडियो में हो, और अगर आपने कोई सवाल पूछा है तो उसके सवाल का जवाब भी आपको इस वीडियो में मिल जाए। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। पहला कमेंट्स राजेश मेवादे का है। वो पूछते हैं, आप अच्छा प्रयास कर रहे हैं, लेकिन आपने पीटीसी के टॉपिक को कुछ ज़्यादा ही घुमा फिरा दिया, किसी को कुछ समझ अब आ रहा तो इतने लंबे लेक्चर सुना कर सब गोबर हो गया। आप इतना लंबा वीडियो बना कर आपकी बात को ठीक से एक्सप्लेन नहीं कर पाए। बाकी आपकी कोशिश अच्छी है, कीप it up. पहले तो मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि आपने जो पीटीसी को लेकर मैंने वीडियो बनाया है उस वीडियो पर आपने यह फीडबैक दिया है। और आपकी एक शिकायत है कि मेरा वीडियो काफ़ी लंबा है, तो मैंने अब कोशिश की है, अगर अब लेटेस्ट वीडियो आपने अगर देखा हो तो वो बिल्कुल 5 मिनट से भी कम का है, यानी अब मैंने 5 मिनट तक का ही वीडियो मैं अब कोशिश करूँगा कि आपके सामने लेकर आऊँ। तो ये एक दिक्कत है, इस बात को मैंने नोट कर लिया है और अप्लाई भी कर दिया है। दूसरी बात आपने ये कही है कि आप अच्छी कोशिश कर रहे हो, तो इसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद। आपने मनोबल बढ़ाया इस तरह का कमेंट्स करके। तो मैं चाहता हूँ आप भी अगर कोई सुझाव देना चाहते हो, कोई फीडबैक देना चाहते हो तो ज़रूर दीजिए। रामेश्वर दुबे वो पूछते हैं, I am so happy, आपका वीडियो देखते ही मतलब नो वर्ड्स। Thank you, आपका भी आपने समय निकाल कर कमेंट्स किया और समय निकाल कर आप Journalism Sikhe अपनी पसंदीदा यूट्यूब चैनल को देखते हो। और अगर आपका कोई भी अगर सुझाव है, कोई सवाल है तो आप ज़रूर पूछिए। अतुल मिश्रा प्रयागराज वाले वो लिखते हैं, इंटर्नशिप करने के बाद कैसे जॉब मिलती है किसी भी न्यूज़ चैनल में? इंटर्नशिप करने के बाद आप एज ए ट्रेनी आपको जॉब मिलती है। ट्रेनिंग आपकी लगभग 6 महीने होती है। अगर मान लो आप जिस मीडिया हाउस में इंटर्नशिप कर रहे हो और वहाँ अगर वैकेंसी होती है तो वो वहाँ पर आपकी जॉब लग जाती है। अगर वहाँ वैकेंसी नहीं है तो आपको किसी और मीडिया हाउस में देखना होता है इंटर्नशिप के बाद। इनका अगला सवाल है, कम्युनिकेशन की डिग्री के इंटर्नशिप करके न्यूज़ रिपोर्टर या न्यूज़ एंकर बनना पॉसिबल है क्या?
बिल्कुल न्यूज़ एंकर, न्यूज़ रिपोर्टर आप जर्नलिज्म या मास कम्युनिकेशन का कोर्स करके बिल्कुल बन सकते हो, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप कोर्स करने के बाद ही सीधा न्यूज़ एंकर या न्यूज़ रिपोर्टर बन जाओगे। उसके लिए आपको धैर्य रखना होगा। आप जो न्यूज़ एंकर या न्यूज़ रिपोर्टर के लिए जो क्वालिटी चाहिए वो आपको अपने अंदर लानी होगी, यानी आपको न्यूज़ में साबित करना होगा कि आप बिल्कुल न्यूज़ एंकर हो, आप न्यूज़ एंकर की तरह खबरों को प्रेजेंट कर सकते हो, न्यूज़ एंकरिंग कर सकते हो। अगला सवाल रोहित भट्ट का है, वो पूछते हैं, सर मैं कवि और लेखक हूँ, यूट्यूब में व्लॉगिंग भी करता हूँ, अभी 12th class में पढ़ता हूँ, कई भाषण प्रतियोगिता में जिला स्तर पर पहुँच चुका हूँ, मैं एक पत्रकार बनना चाहता हूँ, क्या ये फील्ड मेरे लिए सही है? अगर आपको लगता है कि आप जर्नलिज्म कर सकते हो, आप एक अच्छा जर्नलिस्ट बन सकते हो, तो बिल्कुल आप जर्नलिज्म फील्ड में आइए। लेकिन जिस तरह से आपने यहाँ कमेंट में बताया है कि आप एक कवि और लेखक भी हैं, यानी आप ज़रूर अच्छा लिखते होंगे, आप लेखक हो, और इसके साथ ही आपने बताया कि आप व्लॉगिंग भी करते हो, यानी आपको विजुअल को लेकर आपको अच्छी पकड़ है, अच्छा नॉलेज है विजुअल को लेकर, तो ये काफ़ी सिग्नल है, ग्रीन सिग्नल कि आप जर्नलिस्ट बन सकते हो। तो मेरे ख्याल से सबसे बड़ी चीज़ है कि आपका जुनून होना चाहिए जर्नलिज्म को लेकर, आपको अपने खुद पे भरोसा होना चाहिए कि आप क्या पत्रकार बन सकते हो या नहीं बन सकते हो। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। बाकी की चीज़ें कहते हैं ना, जब आपका सपने को लेकर आपका अगर जुनून है ना, तो अपने आप बाकी सारी चीज़ें आप अपने आप विकसित कर लोगे। अगर आपका जुनून होना चाहिए, जुनून है तो बाकी चीज़ें अपने आप ठीक हो जाएगी। सूर्या भान वो पूछते हैं, सर जो समाचार भेजते हैं उसे क्या कहते हैं? सूर्या जी आपको बता दूं, जो समाचार भेजते हैं उसे रिपोर्टर इंग्लिश में कहते हैं, हिंदी में संवाददाता कहते हैं। और आपको ये भी बता दूं कि इनकी तीन कैटेगरी होती हैं। एक जो रिपोर्टर होते हैं जो सीधे न्यूज़ चैनल्स से जुड़े होते हैं, डायरेक्ट एक तरह से न्यूज़ चैनल्स में जॉब करते हैं। एक कंट्रीब्यूटर होते हैं जो स्ट्रिंगर और news reporter के बीच की पोजीशन में होते हैं, और सबसे नीचे स्ट्रिंगर होते हैं। तो स्ट्रिंगर का काम भी कम एरिया पे, यानी जो गांव कस्बे हो गया, यानी उसका एरिया कम होता है न्यूज़ कवर करने का, वहाँ से खबर भेजते हैं और उनको कोई सैलरी नहीं मिलती है, बस जो खबर भेजी उस खबर के अकॉर्डिंग जो पैसा मिलना होता है वही मिलता है। वहीं बात करते हैं उसके बाद कंट्रीब्यूटर की। कंट्रीब्यूटर जिला स्तर पर होते हैं, उनको भी कुछ खास सैलरी नहीं मिलती है, वही जो खबर होती है उस खबर के अकॉर्डिंग, लेकिन स्ट्रिंगर से उनको ज़्यादा पैसा मिलता है। और उसके बाद में बात आती है रिपोर्टर। सवाल नीरज कुमार पूछते हैं, आप वीडियो एडिट कैसे करते हो? नीरज जी, मैं पावर डायरेक्टर ऐप से अपना वीडियो एडिट करता हूं। अगर आप गूगल प्ले स्टोर पर सर्च करोगे पावर डायरेक्टर तो आपको ये ऐप मिल जाएगा। और जितने भी मैंने अभी तक वीडियो बनाए हैं इस Journalism Sikhe यूट्यूब चैनल के लिए, सारे के सारे वीडियो मैंने फ़ोन से ही पावर डायरेक्टर ऐप की मदद से एडिट किए हैं।
नितिन कुमार का है। नितिन कुमार पूछते हैं, उनके 3 सवाल हैं। इन्होंने पूछा है क्या जर्नलिज्म और मास कम्युनिकेशन दोनों अलग अलग कोर्स हैं? वैसे थोड़ा सा जर्नलिज्म और मास कम्युनिकेशन अगर एकदम डीप डेफिनेशन में जाए तो थोड़ा सा अलग है। जर्नलिज्म जनसंचार, मास कम्युनिकेशन पत्रकारिता, लेकिन मोटे तौर पर देखा जाए तो एक ही है, कोई अंतर नहीं है। दूसरा सवाल है, ये कोर्स आपने बताया था कि 5 इयर्स का मास्टर कोर्स होता है। 5 इयर्स का मास्टर कोर्स 2 साल का होता है, 5 साल का नहीं होता है। मैंने नहीं बताया, हो सकता है आपने सही से वीडियो नहीं सुना हो, एक बार वीडियो सही से देख लीजिए। सवाल ये है कि क्या हम 3 इयर्स का बैचलर कोर्स नहीं कर सकते हैं? 3 साल का बैचलर कोर्स भी बिल्कुल आप कर सकते हो। अगर आपने बैचलर कोर्स कर रखा है तो आप मास्टर कोर्स कीजिए। अगर आपने बैचलर कोर्स नहीं कर रखा है, यानी आपने अभी 12th पास किए, तो श्योर है आप अगर जर्नलिज्म आना चाहोगे तो आपके पास यही ऑप्शन है, आप बैचलर करोगे यानी आप 3 साल का कोर्स करोगे। अगर आपने किसी और स्ट्रीम से 3 साल का कोर्स, यानी आपने ग्रेजुएट, आप किसी और स्ट्रीम से हो पहले से ही और अब आप जर्नलिज्म आना चाहते हो, तो आपके पास एक ही दो रास्ते बचते हैं, या तो आप मास्टर कीजिए जो 2 साल का होता है, या फिर आप 1 साल का डिप्लोमा वाला कोर्स कीजिए। अग्नेश प्रासर का वो पूछते हैं, आप हमें ये बताइए कि आपने जिस चैनल से इंटर्नशिप की वहाँ कितने माह की थी? मैंने इंडिया न्यूज़ राजस्थान से इंटर्नशिप की थी, लगभग मैंने 3 महीने की इंटर्नशिप की थी। और मेरा दूसरा सवाल ये है कि आप नौकरी करने लगे हो तो आपकी शुरुआती सैलरी कितनी है? अभी मैं इंडिया न्यूज़ राजस्थान में एज ए ट्रेनी काम कर रहा हूँ, मेरी अभी सैलरी 10,000 है। गुज्जर विकास भाई, कम शब्दों में सीधी बात समझाइए। बिल्कुल विकास गुजर, आपका धन्यवाद, आपने ये फीडबैक दिया कीमती समय निकालकर, मैंने आपकी बात को नोट कर लिया है। मैं यही कोशिश करूंगा कि मैं कम शब्दों में ज़्यादा से ज़्यादा बात आपको बता सकूं, और यही एक अच्छे न्यूज़ एंकर की क्वालिटी होती है कि कम शब्दों में ज़्यादा से ज़्यादा बात बता सके। अगला सवाल लेते हैं राज यादव का, पहले 2 मिनट तक बकवास करना ज़रूरी होता है क्या? शायद आप मेरे पुराने वीडियोस को लेकर बात कर रहे हो। पुराने वीडियोस में पहले लगभग शायद मैं 1-2 मिनट ये बताने में लग जाता था कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वो कीजिए, तो वो बातें मैंने अब वीडियो के अंदर से हटा दी है। यानी अब जो भी अब नए वीडियो आ रहे हैं आप देख रहे हो, तो मैं सीधा ही वीडियो जो मेन पॉइंट होता है उसी पे बात करता हूँ। अगला सवाल, इनका नाम मैं ठीक से पता नहीं क्या नाम है, लेकिन इनका सवाल है, sir may I have it number, I really really need your help. बताइए आपको क्या मदद चाहिए। अगर आपको मदद चाहिए तो आप Instagram पर मुझसे संपर्क कर सकते हो या Journalism Sikhe के Facebook पेज से आप मैसेज कर सकते हो। ये पूछ रहे हैं my last year of mass communication, okay, अभी तक यही सोच रही हूँ कि मुझे इसमें आगे जाना चाहिए या जर्नलिज्म क्वाइट कर देना चाहिए।
ये आपके ऊपर है, आप क्या चाहते हो, आपको क्या लगता है कि आप जर्नलिज्म कर पाओगे, या जिस तरह से अगर आपको अभी भी कन्फ्यूज़न है तो एक बार प्लीज़ मेरे सारे जो वीडियोस हैं उन वीडियोस को ज़रूर देख लीजिए, उनमें मैंने काफ़ी सारी बातें बताई हैं आप, और काफ़ी सारा कन्फ्यूज़न तो आपको मेरे सारे जो अभी वीडियो बने हुए हैं उन वीडियो को देखकर ही दूर हो जाएगा। और ये आपके ऊपर डिपेंड है कि अगर आपको लगता है कि आपको अगर जर्नलिज्म में आना चाहिए, जर्नलिज्म को बनाए रखना चाहिए, आप जर्नलिज्म अच्छा कर सकते हो तो आप जर्नलिज्म मत छोड़िए। और अगर आपको लगता है कि जर्नलिज्म के अलावा आप किसी और फील्ड में अच्छा कर सकते हो तो आप किसी दूसरे फील्ड में जाइए। तो ये था आज का कमेंट्स को लेकर वीडियो। बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा, नीचे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल मत भूलिए। और अगले हफ्ते एक नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। और अगर आप मुझे सोशल मीडिया पर फॉलो नहीं करते हो तो प्लीज़ एक बार ज़रूर चेक कर लीजिए। सारे सोशल मीडिया के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे।